नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों H S S C C E T के एग्ज़ाम आपको पता है लगातार चल रहे हैं, लेकिन इस सैटरडे संडे कोई एग्ज़ाम नहीं है और 27 और 28 को आपका एग्ज़ाम है। किन किन ग्रुपों का एग्ज़ाम होने वाला है और इसके अलावा जेई और कॉमर्स की जो बात चल रही थी उनको अभी थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, उनका इंतज़ार बढ़ गया है। इसके अलावा जो नौ ग्रुप ऐसे हैं जिनमें पाँच चार गुना से कम उम्मीदवार थे बताए जा रहे थे और जिनकी जांच नहीं हुई थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, तो उनकी भी जांच शुरू हो गई है। और इसके अलावा एक दो खबर और भी है, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग 28 जनवरी को ग्रुप सी के पांच ग्रुपों का पेपर संभव। जेई सिविल, जेई मैकेनिकल और कॉमर्स से जुड़े ग्रुपों का पेपर होने में अभी समय लगेगा। आयोग ने योग्यता पर करने परखने का काम शुरू कर रखा है। अब ये बताया जा रहा है कि जिनके अंदर चार गुना से ज़्यादा कैंडिडेट आ रहे हैं, सीधा सीधा मैं बता देता हूँ आपको, तो उनको अभी फ़िलहाल शायद नहीं बुलाया जा रहा है। जिनमें चार गुना से कम या फिर पाँच गुना तक आ रहे हैं तो उन सभी को कैंडिडेट को हंड्रेड परसेंट मौका दे के और उनके एग्ज़ाम लिए जा रहे हैं। और फिलहाल जो ग्रुप है उनका बताया जा रहा है तो अट्ठाईस जनवरी को एग्ज़ाम होना है, वो है ग्रुप नंबर चौवालीस रेडियोग्राफर, ग्रुप नंबर पचास इंडियन कुक, ग्रुप नंबर बीस dairy manager, group group number उनचास जिसके लिए आप बार बार कमेंट करते हो, इसकी कैटेगरी नंबर तीन सौ, तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ तीन, चार, पाँच, छः और सात, और ग्रुप नंबर इकसठ है सहायक ड्राफ्टमैन सिविल। तो इतने सब ग्रुपों का एग्ज़ाम है वो अभी अट्ठाईस जनवरी को होने वाला है। और बाकी आपको पता ही है कि उनचास नंबर ग्रुप की तीन कैटेगरी बना दी गई है, ए, बी और सी, और उनका सिलेबस भी अलग कर दिया गया है। इसके अलावा ये बताया गया कि तीन बड़े ग्रुपों को छोड़कर शेष में पाँच सौ तक के उम्मीदवार है शामिल होंगे। और यहाँ पे क्या है देखो, जिन ग्रुपों के पेपर हो गए हैं उनकी आंतरिक योग्यता पर दोबारा परखी जा रही है आंतरिक योग्यता। ये देख लीजिए कि जो नौ ग्रुप है जिनके पेपर हो गए और जिनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं थी, यानी कि जो चौदह जनवरी को हुआ था उसकी तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करके उन्हें बुलाया था उनको, लेकिन तीस, इकतीस और छः सात को जो नौ ग्रुपों के पेपर हुए थे उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि इंटरनल स्क्रूटनी नहीं हुई थी, तो उनकी एक एक करके अभी जांच की जा रही है। और इसमें जो बाहर होंगे उनको पहले ही बाहर कर दिया जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। और टीजीटी के लिए पांच ग्रुप ऐसे बताए जा रहे हैं जिनमें मतलब जितनी पोस्ट है उससे भी कम कैंडिडेट है वो क्वालिफाई है उसमें, मतलब फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पास कर पाए हैं, तो उसके लिए बताया जा रहा है कि हाई कोर्ट से परमिशन लेके उनका हम रिजल्ट जारी कर देंगे। तो ये कुछ अपडेट थी। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।